तो गाइज अक्टूबर चल रहा है तो it's officially Halloween month, और सिंस हैलोवीन मंथ चल ही रहा है तो क्यों ना फिर से थोड़ा भूतियापा हो जाए। पिछले साल का हैलोवीन मूवी लिस्ट आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा और आज का लिस्ट कंप्लीटली डिफरेंट होगा पिछले पार्ट से, इसलिए लाइट्स ऑफ कर लीजिए, ईयरफोन्स या स्पीकर्स को फुल वॉल्यूम में रखिए और इस लिस्ट की सभी मूवीज को एंजॉय कीजिए। इस लिस्ट में आपको हॉरर एंड थ्रिलर्स दोनों मिलेगा जो आपको एज ऑफ the seat पे रखेगा। और बेस्ट पार्ट ये है कि इन मूवीज को आप फिलहाल नेटफ्लिक्स या अमेजन पे देख सकते हैं और कुछ मूवीज तो हिंदी डब में भी अवेलेबल है, जिसके बारे में मैं वीडियो के दौरान बताता रहूंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के भूतियापा को स्टार्ट करते हैं।
Don't angry me.
रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप होते हैं।
I'm just the stupid common man.
Number ten पे है अमेजन प्राइम पे अवेलेबल इसी मंथ रिलीज हुई ब्लैक एज नाइट। ये मूवी वैम्पायर से डील करता है, जहां कुछ वैम्पायर्स बेघर लोगों पे अटैक करते हैं एक छोटे से होम टाउन में और साथ साथ लीड एक्ट्रेस कूपर पे भी अटैक कर देते हैं। अगर आप वैम्पायर्स वाले ऑडियंस है जिनको वैम्पायर से रिलेटेड सब कुछ पसंद है तो ये मूवी आपके लिए है। तो बेसिकली ये मूवी एक fun and not so spooky night के लिए परफेक्ट है। नंबर नाइन पे है दो हज़ार अठारह की अपोस्टल, जिसको आप नेटफ्लिक्स पे देख सकते हैं। The blockbuster red movies के डायरेक्टर गैरेथ एवंस का ये horror movie रिवॉल्व करता है थॉमस के अराउंड, जो अपनी बहन को बचाने के लिए एक आइलैंड जाता है, जहां कुछ रिलीजियस कल्ट के लोग उसकी बहन को अपने कब्जे में करके रखे हुए हैं। इस मूवी में टॉर्चर है, मर्डर है, धर्म के नाम पे एग्जीक्यूशन है, इसलिए कमजोर दिल वालों के लिए ये मूवी बिल्कुल भी नहीं है। इस मूवी का प्लॉट बहुत ही इंटरेस्टिंग है जिसमें आप कंप्लीटली एंगेज्ड रहेंगे। बस प्रॉब्लम ये था कि मूवी का टू आवर्स टेन मिनट्स का लेंथ मुझे थोड़ा ज्यादा लगा एंड I feel इसमें से बीस मिनट इजीली एडिट किया जा सकता था। नंबर एट पे है ट्वेंटी ट्वेंटी में रिलीज हुई the strange house, जो एक जर्मन मूवी है लेकिन आपको नेटफ्लिक्स पे इंग्लिश डब में मिल जाएगा। इस मूवी का प्लॉट I guess almost सभी horror movies के प्लॉट के जैसा सेम है, जहां एक फैमिली एक नए घर में शिफ्ट करती है और उस घर में कोई इवल स्पिरिट है जो इनको हॉन्ट करना स्टार्ट कर देता है। लेकिन ट्रस्ट मी, ये मूवी सरप्राइजिंगली बहुत ही इंटरेस्टिंग था। मूवी में हॉरर या जंप स्केयर्स उतना खतरनाक नहीं है, इनफैक्ट थोड़ा बचकाना है, जिसे वो लोग ज्यादा एंजॉय करेंगे जो लाइट हॉरर पसंद करते हैं। ये मूवी हॉरर से ज्यादा मिस्टीरियस है जो आपको मूवी में एंड तक बांध के रखेगा। नंबर सेवन पे है इसी साल नेटफ्लिक्स पे रिलीज हुई एक जर्मन मूवी लेकिन इंग्लिश डब में अवेलेबल ब्लड रेड स्काई। देखिए गाइस, इस मूवी में आपका इंटरेस्ट लाने के लिए सिर्फ एक सेंटेंस बोलूंगा। मूवी में प्लेन के अंदर एक वैम्पायर है जो प्लेन को हाईजैकर से बचा रही है।
Darkwave.
अब आप बताइए, ये लाइन काफी था ना आप लोगों को इस मूवी को देखने के लिए? सीरियसली ये लाइन काफी है किसी भी ज़ॉम्बी या वैम्पायर फैंस के लिए, और मेरे लिए भी इतना ही प्लॉट इनफ था इस मूवी को देखने के लिए, जो मुझे बहुत ही एंटरटेनिंग लगा। मूवी बहुत ही इंटरेस्टिंग और डिफरेंट है, जिसमें आपको बहुत सारे जबरदस्त थ्रिलिंग मोमेंट्स मिलेंगे जो आपको एज ऑफ the seat पे रखेगा। नंबर सिक्स पे है नेटफ्लिक्स पे अवेलेबल दो हज़ार पाँच की the Exorcism of Emily Rose. And भाई क्या जबरदस्त horror movie है ये। ये एक रियल लाइफ स्टोरी पे बेस्ड है, जहां एमिली रोज नाम की एक लड़की को एक डीमन पोजेस कर लेती है और फिर उसका एग्जॉर्सिज्म किया जाता है। जिस तरह से इस स्टोरी को बिल्डअप किया जाता है वो जबरदस्त था, स्पेशली जब एक कोर्ट केस भी इन्वॉल्व हो तो, जो एक ऑथेंटिसिटी वाला फीलिंग देता है। आपको इस मूवी में दोनों पर्सपेक्टिव मिलेगा, एक उनके लिए जो भूतों में यकीन नहीं करते हैं और एक उनके लिए जो पूरी तरह से भूतों के एग्जिस्टेंस में यकीन करते हैं। दोनों के पर्सपेक्टिव से इस मूवी को ब्रिलियंटली एग्जीक्यूट किया गया है एंड सभी एक्टर्स का परफॉर्मेंस इस मूवी में आइसिंग ऑन the cake था। नंबर फाइव पे है नेटफ्लिक्स की latest release There's Someone Inside Your House. ये एक जबरदस्त थ्रिलर मूवी है जहां एक मास्क पहना हुआ इंसान हाई स्कूल किड्स का मर्डर करना स्टार्ट कर देता है। इस मूवी के प्रोड्यूसर जेम्स वॉन है, जो हॉरर की दुनिया के बेताज बादशाह है। तो अब आप समझ ही सकते हैं कि ये मूवी कैसा होगा। मूवी में एक पे एक थ्रिलिंग मोमेंट्स है जो आपको नाइंटीज़ के स्लैशर मूवीज का फील देगा और इस मूवी के मिस्ट्री में तो आप कहीं खो ही जाएंगे। नंबर फोर पे है one of the greatest slasher movies to be ever made, nineteen ninety seven का I Know What You Did Last Summer, जिसको लास्ट मंथ ही नेटफ्लिक्स ने अपने लाइब्रेरी में ऐड किया। चार दोस्त फुल ऑन मस्ती में गलती से एक बंदे का एक्सीडेंट कर देते हैं, लेकिन उसका हेल्प करने के बदले उसे वैसे ही मरने की हालत में छोड़ देते हैं। फिर कुछ टाइम बाद एक हाथ में हुक पहना हुआ बंदा इन चारों का जीना हराम कर देता है। ये मूवी एक स्लैशर कम हॉरर कम थ्रिलर है जिसका एग्जीक्यूशन जबरदस्त है। मूवी में सभी एक्टर्स का परफॉर्मेंस भी अच्छा था और एंड तक ये मूवी आपको एक थ्रिलिंग एक्सपीरियंस देगा, जिसको देखने के बाद आप इस मूवी के फैन बन जाएंगे। नंबर थ्री पे है नेटफ्लिक्स पे इसी मंथ रिलीज हुई No One Gets Out Alive, जिसको आप हिंदी में भी देख सकते हैं। ये मूवी इलीगल इमिग्रेंट्स के इशू को एक हॉरर वे में प्रेजेंट किया है, which was absolutely brilliant, क्योंकि ये मूवी थोड़ा डिफरेंट है टिपिकल horror movie से जो आपको डराने में कामयाब हो जाता है। टू बी ऑनेस्ट, ये मूवी किसी भी इलीगल इमिग्रेंट का बुरा सपना हो सकता है। एक तो आप इलीगल हो, ऊपर से आपके पास कहीं भी रहने के लिए पैसा नहीं है, फिर जैसे तैसे एक रहने को जगह मिलता है तो वो हॉन्टेड निकलता है, जहां एक मिस्टीरियस बॉक्स भी है। तो इसमें किसी भी इंसान का क्या हाल होगा वो तो आप समझ ही सकते हैं। नंबर टू पे है नेटफ्लिक्स पे अवेलेबल दो हज़ार चौदह की एज अबव सो बिलो, जिसको आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब ध्यान रहे, अगर आप क्लॉस्ट्रोफोबिक हैं, यानी बहुत कम स्पेस में आपका सांस अटकने लगता है, तो इस मूवी को आप सोच समझ के देखिएगा, क्योंकि ये मूवी आपको सांस लेने में तकलीफ दे सकता है।
ये एक बहुत ही जबरदस्त horror movie है जिसको एक डॉक्यूमेंट्री वे में प्रेजेंट किया गया है, जहां कुछ लोग पेरिस के जमीन के अंदर जाते हैं फिलोसोफर स्टोन खोजने, जो किसी भी मेटल को सोना में कन्वर्ट कर सकता है। अब वो नीचे चले तो जाते हैं, लेकिन वो उनका एक पर्सनल हेल साबित होता है, जहां से निकलना ऑलमोस्ट नामुमकिन है। गाइस, ये मूवी बहुत ही ज्यादा अंडररेटेड है और लोग इसके बारे में बिल्कुल भी बात नहीं करते, इसीलिए मैं इस मूवी को इतना ऊपर रैंक किया हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं आप लोग इस मूवी को देखें। मूवी में ऐसा ऐसा सीन है जो आपका सांस रोक देगा और आपकी फट जाएगी। और इस मूवी का बेस्ट एक्सपीरियंस लेने के लिए इसको ईयरफोन्स लगाकर देखिएगा प्लीज। नंबर वन पे है इसी साल रिलीज हुई नेटफ्लिक्स पे अवेलेबल फियर स्ट्रीट ट्रिलॉजी, और इन तीनों पार्ट्स को आप हिंदी में भी देख सकते हैं। मूवी में सेरा फियर नाम की एक विच है जो सदियों से एक टाउन को कर्स की हुई है, और जिस तरह से इस तीनों मूवी का स्टोरी टेलिंग है इस कर्स को लेकर, वो काबिले तारीफ था। ये मूवी नाइंटीज़ के स्लैशर मूवीज को एक तरह से ट्रिब्यूट देता है और अपने आप में ही ये खुद एक मास्टरपीस है। मूवी का पेस, एक्टर्स का परफॉर्मेंस, सिनेमेटोग्राफी, स्टोरी का सेटअप सब कुछ एक्सीलेंट था, जो आपको फियर स्ट्रीट की दुनिया में कैद करके रखेगा। और मैं आपको अपने चैनल के थ्रू एक पे एक मूवीज की दुनिया में कैद करके रखूंगा। आप बस सब्सक्राइब करके तो देखिए और साथ साथ बेल आइकन भी दबा लीजिए, जिससे मेरे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा आप लोगों को। और जाते जाते मुझे कमेंट करके अपना फेवरेट मूवी इस लिस्ट में से बताना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे इंस्टा, फेसबुक और ट्विटर में, या फिर मेरे नेक्स्ट रिव्यू में। Thank you guys for watching.